Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. My dear friends, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि इसमें टॉपिक को मैंने डिस्कस किया है माध्यमिक शिक्षा आयोग, जिसको हम मुदालियर शिक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं। मैंने मेंशन नहीं किया है फर्स्ट ईयर का है कि सेकेंड ईयर के लिए है। जो कानपुर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हों उनके सेकेंड ईयर में यह आयोग दिया गया है, उनके सेकेंड ईयर एग्जाम में पूछा जाएगा। अदर यूनिवर्सिटीज़ में उनके अपने सेमेस्टर के हिसाब से देख लें कि उनके किस सेमेस्टर सेमेस्टर में आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग या मुदालियर शिक्षा आयोग पूछा गया है। और आपके सेमेस्टर में होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि B.Ed के सारी यूनिवर्सिटीज़ के टॉपिक्स कॉमन होते हैं। थोड़ा सा इधर उधर कर दे, कर देते हैं कि मान लिया कानपुर यूनिवर्सिटी में सेकेंड ईयर में दे दिया, अदर यूनिवर्सिटीज़ में सेमेस्टर वाइज होता है तो उसे किस सेमेस्टर में दे दिया ये मुझे कंफर्म नहीं है, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं। My dear friends, तो चलिए शुरू करते हैं। आप अपने सेमेस्टर के हिसाब से, अपने सिलेबस के हिसाब से देख लें कि आपका माध्यमिक शिक्षा आयोग, जो ये आयोग है मुदालियर शिक्षा आयोग, किस सेमेस्टर में है। देखिए, माध्यमिक शिक्षा आयोग को आधुनिक युग की देन स्वीकार किया जाता है, यानी कि जो माध्यमिक शिक्षा आयोग है इसको वर्तमान युग की या आज के युग की देन माना गया है। वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में शिक्षा के केवल दो स्तर थे, प्राथमिक और उच्च। My dear friends, आज जितनी इजी लैंग्वेज में मैं इसको समझा दूंगा या पढ़ा दूंगा या आप समझ जाएंगे, इससे आसान भाषा में आपको माध्यमिक शिक्षा आयोग कहीं नहीं मिलेगा। और अगर मिल जाए तो मुझे बताइएगा, मुझे भेज दीजिएगा, मैं भी पढ़ लूँगा, क्योंकि मैंने इसको अपने तरीके से बहुत इजी लैंग्वेज में लिखने का प्रयास किया है। क्योंकि आप देख पा रहे होंगे हैंड रिटन नोट है, कोई बुक नहीं है। अगर बुक से होता, बुक बुक में अगर इजी दिया होता है तो मैं बुक से ही पढ़ा देता हूँ, लेकिन अगर मुझे दिखता है कि बुक में क्लियर नहीं है, मेरे पास B.Ed की बुक्स दो तीन है जहाँ से मैं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन किसी में क्लियर इतना इजी लैंग्वेज में नहीं है। मैंने इसको जो है दो दो तीन तीन लाइनों में पैराग्राफ करके लिखा है। देखिए, तो माध्यमिक शिक्षा को आधुनिक युग की देन स्वीकार किया जाता है। वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली में शिक्षा के केवल दो स्तर थे, प्राथमिक और उच्च। भारत में माध्यमिक शिक्षा का जो सूत्रपात हुआ, इसको करने का श्रेय यूरोपीय मिशनरियों को जाता है। भारत में माध्यमिक शिक्षा का जो सूत्रपात हुआ उसका श्रेय यूरोपीय मिशनरियों को जाता है या प्राप्त है, जिन्होंने 18वीं शताब्दी के अंत में, लास्ट में, इस देश के कुछ भागों में माध्यमिक स्कूलों की स्थापना की थी।
यह आयोग स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात गठित हुआ, जो कि द्वितीय आयोग है। जो माध्यमिक शिक्षा आयोग है या मुदालियर शिक्षा आयोग है 1952-53, यह स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात गठित हुआ द्वितीय आयोग है, परंतु माध्यमिक शिक्षा का यह पहला आयोग है। ठीक है, भारत सरकार ने 23 सितंबर 23 सितंबर 1952 को मद्रास विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में, यानी कि जो हमारा माध्यमिक शिक्षा आयोग है इसके अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी, ओके, मुदालियर की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन किया और अध्यक्ष के नाम पर इसे मुदालियर कमीशन भी कहा जाता है। माय डियर फ्रेंड्स, अध्यक्ष कौन थे इसके? डॉक्टर ए लक्ष्मण स्वामी मुदालियर इसके अध्यक्ष थे। और एक नज़र डाल लेते हैं सदस्यों पर। सदस्य कौन कौन थे? Principal John Christie, doctor Kenneth Rust Williams, Shrimati Hansa Mehta, Shri J A Taraporewala, doctor K L Shrimali, Shri M T Vyas, Shri K G Syedain, Shri A S Basu सहायक सचिव के रूप में कार्यरत थे या उन्होंने सहायक सचिव की भूमिका निभाई। ओके, ये थे इनके सदस्य। माय डियर फ्रेंड्स, अब जानते हैं माध्यमिक शिक्षा आयोग के दोष। ठीक है, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करके जाइए, क्योंकि इस प्रकार से हैंड रिटन नोट्स में बहुत मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में, आप तक पहुंचाने के लिए, ताकि आप अच्छे से समझ जाएं और आपको साथ में याद हो जाए। तो फिर भी आप लोग वीडियो लाइक नहीं करते हैं, कमेंट नहीं देते हैं, उससे हमें सिर्फ एक मोटिवेशन मिलता है और कुछ नहीं। माध्यमिक शिक्षा आयोग के दोष। माध्यमिक शिक्षा जीवन से संबंधित नहीं है, ऐसा कहा गया है जो माध्यमिक शिक्षा है यह जीवन से रिलेटेड नहीं है और इसका फोकस परीक्षा पर ज़्यादा रहता है। जो माध्यमिक शिक्षा है ये इसको माना गया है कि यह परीक्षा केंद्रित आयोग है, परीक्षा को अधिक महत्व देता है। इसके उद्देश्य भी अनिश्चित हैं। इसमें पुस्तक को आवश्यकता से अधिक महत्व प्रदान किया गया है। जितना महत्व पुस्तक का होता है उससे अधिक महत्व आयोग देता है। किसको? पुस्तक को। यह विश्व की नवीनतम घटनाओं से छात्रों को अवगत नहीं कराता है। परीक्षा प्रणाली अत्यंत दूषित है।
और आयोग के अनुसार स्कूलों में धार्मिक एवं नैतिक शिक्षा की व्यवस्था तभी ही की जाए जब अभिभावक चाहें, और वह भी स्कूल समय से पहले या बाद में। देखिए, ये जो स्टेप है सात नंबर एक दो तीन चार पाँच छः लाइन का है, ये मैंने ये बड़ा है लेकिन फिर भी मैंने इसलिए लिख दिया है क्योंकि बहुत इजी है, आपको अभी साथ में समझ में आ जाएगा। समझिए, आयोग कहता है कि स्कूलों में धार्मिक एवं नैतिक शिक्षा की व्यवस्था तब ही की जाए जब अभिभावक चाहें, और वह भी अगर धार्मिक कोई काम होना है, नैतिक नैतिक तौर से कुछ काम होना है, तो वह भी स्कूल समय से या तो पहले हो जाए या स्कूल टाइम छुट्टी के बाद कराया जाए। तो ऐसा नहीं है कि हम या तो स्कूल से पहले करा लें या फिर स्कूल के छुट्टी होने के बाद कराएं। यह एक उलझा हुआ एवं अव्यवहारिक सुझाव है क्योंकि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। My dear friends, यह थे माध्यमिक शिक्षा आयोग के दोष। अब हम बात करेंगे इसके गुण की। अब आपके सामने हैं माध्यमिक शिक्षा आयोग के गुण। My dear friends, इसकी क्वालिटीज़ क्या हैं, मेरिट्स क्या हैं। शिक्षा में क्रिया यानी कि एक्टिविटीज़ को प्रमुख स्थान दिया गया है। इन्होंने शिक्षा इन्होंने जो है शिक्षा में जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनको प्रमुख स्थान दिया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, भारत एक कृषि प्रधान देश है, अतः ग्राम विद्यालयों में, जो गांव में जो विद्यालय हैं उनमें कृषि शिक्षा को आवश्यक बनाने का सुझाव भी दिया गया है। अगला पॉइंट है नेक्स्ट, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा बनाने पर बल दिया। My dear friends, आयोग ने माध्यमिक शिक्षा का जो माध्यम था वह मातृभाषा को बनाने पर बल दिया है। वास्तव में जो यथार्थ के धरातल पर लिया गया निर्णय है वह हमारे देश के लिए भी हितकर है, हमारे देश के हित में है कि जो शिक्षा का माध्यम है वह मातृभाषा होना चाहिए। अगला गुण है चरित्र निर्माण और अनुशासन पर बल दिया गया। आयोग ने चरित्र निर्माण और अनुशासन पर बल दिया और इनकी प्राप्ति के लिए ठोस सुझाव भी दिए। इस तरह एक लंबे समय से चली आ रही जो अनुशासनहीनता की समस्या थी उसको सुलझाने का प्रयास भी किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है शिक्षकों की दशा में सुधार। My dear friends, आपको बताते चलें कि आयोग ने उचित रूप से अध्यापक की स्थिति और कार्य स्थितियों में सुधार का समर्थन किया है, क्योंकि अध्यापक ही संपूर्ण शैक्षिक संरचना की एक रीढ़ होती है, रीढ़ की हड्डी होता है।
और इसके लिए सर्वप्रथम आयोग ने शिक्षकों के प्रशिक्षण की अनिवार्यता के साथ शिक्षक प्रशिक्षण को प्रभावशाली बनाने के लिए ठोस सुझाव भी दिए थे और उसने शिक्षकों की नियुक्ति के लिए नियम बनाने, उनके वेतन बढ़ाने और सेवा शर्तों में सुधार करने की भी बात कही थी, जिससे योग्य व्यक्ति अध्यापन की ओर आकर्षित हो सकें। ये थी शिक्षकों की दशा में सुधार। नेक्स्ट पॉइंट है परीक्षा प्रणाली व मूल्यांकन में भी सुधार किया गया। My dear friends, आयोग ने परीक्षाओं और मूल्यांकन से संबंधित कई सिफारिशें की, जिनका यदि सख्ती से पालन किया जाए तो इसके परिणाम भी अच्छे ही होंगे। और सबसे महत्वपूर्ण सुझाव तो निबंधात्मक परीक्षाओं के दोषों को देखते हुए निबंधात्मक प्रश्नों की रचना करते समय विचार प्रधान प्रश्न पूछना था और निबंधात्मक परीक्षाओं के साथ साथ जो वस्तुनिष्ठ परीक्षा थी उसकी भी व्यवस्था करना था। जैसा कि आज हम देखते हैं कि इन सुझावों को स्वीकार करने से परीक्षा प्रणाली में अपेक्षित सुधार हुआ है और यह वस्तुनिष्ठ होने के साथ साथ विश्वसनीय भी बन गई है। लास्ट पॉइंट है स्त्री शिक्षा व सह शिक्षा के संबंध में सुझाव। आयोग ने बालक बालिकाओं की शिक्षा में किसी प्रकार का भेद न करने की बात कही और आयोग की दृष्टि से बालिकाओं को बालकों की भांति किसी भी प्रकार की शिक्षा प्राप्ति का अधिकार होना चाहिए और उसने बालिकाओं के लिए गृह विज्ञान वर्ग की अतिरिक्त व्यवस्था करने की भी सिफारिश की। इसके साथ ही जिन क्षेत्रों में अलग से बालिका विद्यालय नहीं है उन क्षेत्रों में सह शिक्षा की स्वीकृति के लिए भी उन्होंने सिफारिश की या बात कही। लास्ट पॉइंट नहीं, अब है माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्य। आपके सामने माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्य। My dear friends, माध्यमिक शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य छात्रों में लोकतंत्रीय भावना का विकास करना होना चाहिए और इसके लिए आवश्यक है कि शिक्षा प्रत्येक व्यक्ति में सभी प्रकार के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विषयों पर स्वतंत्रतापूर्वक निर्णय लेने की क्षमता का विकास करने वाली होनी चाहिए। यह था हमारा लोकतांत्रिक लोकतंत्रीय नागरिकता का विकास। नेक्स्ट पॉइंट है व्यावसायिक कुशलता में उन्नति। My dear friends, माध्यमिक शिक्षा को जीविका कमाने के लिए, उसके उपार्जन के लिए उपयोगी बनाने के लिए इसका जो दूसरा उद्देश्य है वह है छात्रों में व्यावसायिक कुशलता का विकास करना।
अतः माध्यमिक शिक्षकों को अपने छात्रों की तकनीकी एवं व्यावसायिक कुशलता अथवा उत्पादकता की वृद्धि पर विशेष ध्यान केंद्रित करना चाहिए, फोकस करना चाहिए, जिससे वे राष्ट्र की समृद्धि में सहायता कर सकें और जीवन के सामान्य स्तर की उन्नति करने में भी सक्षम हो सकें। नेक्स्ट पॉइंट है व्यक्तित्व का विकास करना। My dear friends, माध्यमिक शिक्षा का जो तीसरा उद्देश्य है वह है छात्रों के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना होना चाहिए और इसके लिए शिक्षा का संगठन इस प्रकार किया जाना चाहिए कि छात्रों का साहित्यिक, कलात्मक और सांस्कृतिक विकास हो। छात्र अपनी सांस्कृतिक विरासत को भली भांति समझ सकें और उसके विकास में आधारभूत योगदान भी दे सकें। इसके लिए पाठ्यक्रमों में कला, शिक्षा, संगीत, नृत्य जैसे विषयों और रोचक कार्यों के विकास को भी स्थान देना चाहिए। लास्ट पॉइंट है नेतृत्व के गुणों का विकास हेतु शिक्षा, यानी कि नेतृत्व के गुणों का विकास हो सके। माध्यमिक शिक्षा का एक अन्य उद्देश्य है वह है व्यक्तियों को सामाजिक, राजनीतिक, औद्योगिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्रों में नेतृत्व के उत्तरदायित्व को वहन करने में समर्थ बनाने के लिए उनमें नेतृत्व गुणों का विकास करना चाहिए और शिक्षा द्वारा उन व्यक्तियों को नेतृत्व का प्रशिक्षण प्रदान करना चाहिए जो अपने सांस्कृतिक क्षेत्रों में नेतृत्व संभालने की योग्यता रखते हों। My dear friends, यह था हमारा मुदालियर शिक्षा आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग, जो कि एक बेहतरीन और सबसे बहुत ही अच्छा टॉपिक है। आप इसको लाइक, कमेंट और जितना चाहें खूब शेयर कीजिएगा। My dear friends, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स तक जरूर शेयर कीजिए, लाइक और कमेंट देते जाइएगा। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी।